नमस्कार दोस्तों, जय भारत, जय उत्तराखंड। मैं हूं आपके साथ Kuldeep Rawat और इस समय मैं ऐसी जगह खड़ा हूं जहां एक बेटा जंग लड़ रहा है अपने जीवन को बचाने के लिए और उसके साथ खड़ी है उसकी माँ। आ, किस तरीके से अपने बेटे की जो है जान बचाई जाए। मेरे साथ है सुषमा देवी जी जो पौड़ी गढ़वाल की रहने वाली हैं, नैनीडांडा ब्लॉक, और इनके बेटे को एक बीमारी अचानक से इनको पता लगा कि ये बीमारी है और मैं पूरी जानकारी लूँगा उनसे, लेकिन आज ज़रूरत है तो पूरे समाज की, लोगों की, किस तरीके से ये अपने बेटे की जान बचा सके। आ, दीदी, क्या बीमारी हुई, कैसे पता लगा, थोड़ा मैं जानना चाहता हूँ। जो है
नहीं, उसको थोड़ा सा बुखार आया इस
बुखार आया।
हाँ, बुखार से हमने उसको हल्दूखाल में डॉक्टर को दिखाया, उन्होंने बोला कि गांव में रहते हैं हम।
आप गांव में, गांव में रहते हैं? आप ये बच्चा भी गांव में ही पढ़ता है?
हाँ।
कौन सी क्लास में पढ़ रहा है अभी?
ये ग्यारहवीं कक्षा में था।
ग्यारहवीं में पढ़ रहा है।
हाँ।
बुखार आया था आप ये कह रहे हो जो है, तो डॉक्टर ने क्या बोला वहाँ से जो है?
जी। वहाँ से कुछ नहीं बोला, दवाई खिलाओ बस।
हम्म।
हमने उसको काशीपुर में भी दिखाया था, वहाँ भी कुछ नहीं बोला डॉक्टर ने, ब्लड चढ़ा के एक हफ्ते में घर भेज दिया उसको।
फिर उसके बाद यहाँ दिल्ली में आना कैसे हुआ?
दिल्ली में फिर हम घर ले गए उसको, फिर एक महीने बाद उसकी तबीयत और ख़राब हो गई, फिर हम यहाँ दिल्ली लेके आए उसको।
तो अभी AIIMS में जो आप दिखा रहे हैं, क्या कहा डॉक्टरों ने एक्चुअल में जो है?
डॉक्टरों ने बोला बोन मैरो ट्रांसप्लांट करेंगे बोला उसके लिए।
अच्छा, खर्चा खर्चा
उसके भाई का खर्चा पंद्रह लाख का बताया।
पंद्रह लाख का।
जी।
अच्छा, सरकारी हॉस्पिटल है और पंद्रह लाख का अगर मैं खर्चे की बात करूं तो काफ़ी बड़ी रकम होती है एक आम परिवार के लिए जो पहाड़ में खासकर रह रहा है, उसके लिए तो शायद एक सपना ही मैं कहूँगा एक साथ इकट्ठा करना जो है कि कैसे मैं इकट्ठा करूं। मतलब किस चीज़ के लिए बोला डॉक्टरों ने कि किस चीज़ के लिए ये जमा?
बोला दवाई दवाई मंगाएंगे बाहर से, इंजेक्शन वगैरह, तो उसके लिए खर्चा बताया उन्होंने।
अच्छा, तो अभी कैसा, मतलब ब्लड चढ़ाना ही पड़ता है कि किस तरीके से जो है अभी?
हाँ, उसको आठ ब्लड चढ़ाना पड़ता है। आठ दिन में उसके मुंह से खून निकलना शुरू हो जाता है, फिर कमजोरी होता है, वो बेहोश होता है, चक्कर आने लगते हैं उसको।
मतलब आठ दिन में लगभग हर दिन, हर हर आठ दिन में, हर हफ्ते ही मान के चलिए अब कि आप ब्लड चढ़ाना ही चढ़ाना पड़ेगा।
हाँ। हाँ, फिर बारह पंद्रह दिन में तो हमें उसे चढ़ाना ही है।
मेरे पास रिपोर्ट भी है जो आप देख सकते हैं। काफ़ी इन्होंने AIIMS से टेस्टिंग वगैरह करवाई है, सारी वेरिफिकेशन है।
और थोड़ा सा मैं इसमें ये भी कहूँगा कि जहाँ आज बात हो रही है बड़ी बड़ी, चाहे मैं दिल्ली सरकार की बात करूँ, चाहे मैं केंद्र सरकार की बात करूँ, स्वास्थ्य स्कीमों की अगर मैं बड़ी बड़ी बातें करूँ, जो स्कीमें हैं तो वो स्कीमें यहाँ पर मुझे फेल होती हुई नज़र आ रही है। एक जो कार्ड बनता है वो कार्ड बना हुआ, स्वास्थ्य कार्ड जो आयुष्मान कार्ड, आयुष्मान कार्ड बना हुआ, आयुष्मान कार्ड भी है।
आयुष्मान। बना है उसका आयुष्मान कार्ड कार्ड भी बना है। डॉक्टर ने बोला कि ये ये यहाँ नहीं चलेगा।
अच्छा,
हम्म, ये नहीं।
तो आप देख सकते हैं आयुष्मान कार्ड भी बना हुआ है, लेकिन AIIMS के डॉक्टरों का कहना है कि ये यहाँ पर नहीं चलेगा।
बोला ये
ऐसा क्यों बोला उन्होंने, क्यों नहीं चलेगा जो है, क्या कारण बताया?
बोला इसमें बोला एक ही लाख रुपए मिलेंगे। बोला ये और उसके लिए है, ये उत्तराखंड का है, उत्तराखंड में ही चलेगा।
उत्तराखंड में चलेगा।
हाँ।
आप देख सकते हैं पाँच लाख का मुफ्त उपचार इस पे लिखा हुआ है, लेकिन कार्ड में तो लिखा है, लेकिन हकीकत में जब ये AIIMS में इलाज कराने के लिए गई तो एक लाख रुपए डॉक्टर ने बोला, एक लाख ही रुपए बोला, एक लाख तक इस्तेमाल।
हाँ बोला एक लाख तक वो आयुष्मान में कितनी बार गए वहाँ AIIMS में आयुष्मान भी है और हम इसको पास कराने के कभी उत्तरा बोलते हैं कभी उत्तराखंड के सर्वर ही नहीं चल रहे।
हम्म हम्म
बहुत बार गए फिर हमने कार्ड भी बनाया था वो। ए
मतलब इस कार्ड को बनाने में भी काफ़ी मेहनत।
हाँ ए वाला कार्ड जो राशन कार्ड होता है वो भी बनाया हमने ये है।
हम्म
बोले कभी बोले ओरिजिनल कार्ड क्यों नहीं लाए ये तो छः लगता है एक महीने छः महीने लगते हैं इसको बनने में।
छः महीने में बना ये कार्ड है?
छः महीने में नहीं वो प्रधान अपना था तो उसने दो दिन में बना दिया। जहीं के बोले बच्चे की ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई तो।
अच्छा, तो फिर मैं वही बात कह रहा हूँ कि आयुष्मान कार्ड तो है, दिल्ली सरकार के किसी व्यक्ति ने आपसे बात नहीं करी, किसी ने जो
दिल्ली सरकार की नहीं अभी तक तो नहीं।
तो देश की राजधानी और उत्तराखंड, उत्तराखंड की सरकार और केंद्र सरकार, स्वास्थ्य की कितनी बड़ी बड़ी बातें चल रही है, लेकिन एक गरीब आदमी जब इलाज करवाने निकलता है बाहर तो हकीकत मालूम पड़ती है कि ज़मीनी लेवल पर कितना फ़ायदा लोगों को मिल रहा है। और पाँच लाख का मुफ्त उपचार इस आयुष्मान कार्ड में आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, लेकिन ये बेचारे परेशान हैं और डॉक्टर ने इनको पंद्रह लाख की रकम जोड़ने के लिए बोला है। और फ़िलहाल तो हम ये चाहेंगे कि कैसे भी करके इनकी मदद की जाए, किस तरीके से जो पंद्रह लाख का इंतज़ाम है वो किया जाए, और जो बच्चे का ऑपरेशन भी होना है साथ में जो है
बोन मेरो ट्रांसप्लांट बोला है तो मुझे ये तो ज़्यादा नहीं पता कि कौन सा कैसे होता है डॉक्टरों की भाषा है पता नहीं।
ट्रांसप्लांट। हम्म हम्म डॉक्टरों की भाषा है, सही बात है, हमें ही नहीं पता तो आपको भी क्या पता होगा। बिल्कुल गांव में ही रहती है तो पति क्या करते हैं आपके जो है?
पति गांव में रहते हैं वो मिस्त्री काम करते हैं पर कभी काम दो छः महीने तक नहीं मिलता कभी साल भर वैसे ही रहते हैं।
हम्म
जो कमाते हैं वही खाते हैं।
तो दोस्तों आज मैं आया हूँ यहाँ पर और आ, क्या नाम है भाई का, क्या नाम है?
नीरज रावत।
नीरज रावत। आज मैं आया हूँ और मेरे साथ है नीरज रावत, जिनका AIIMS में इलाज होना है। 15 लाख रुपए की बात वहाँ पे कही गई है, क्योंकि इंजेक्शन लगने हैं, ऑपरेशन होना है और जंग ये लड़ रहा है बेटा, बेटा जो है आ, बताया जा रहा है कि हर हफ्ते में लगभग इसको खून चढ़ाना पड़ता है। अगर नहीं चढ़ाएंगे तो जो है इसके नाक से खून आ जाता है, इसके मुंह से खून आने लग जाता है और तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ जाती है। तो हर हफ्ते लगभग इसको खून चढ़ाना पड़ता है। और आज मैं आप सभी से हाथ जोड़ के निवेदन करूंगा कि कृपया साथ आइए इस माँ के। और स्क्रीन पे मैंने Q R code, U P I I D ये सब मेंशन किया हुआ है, जिसके थ्रू आप इस माँ की मदद कर सकते हैं, इस बेटे को एक नया जीवन दे सकते हैं। और हम भी चाहेंगे जो है ये बेटा हंसता खेलता रहे और आगे जो है देश की सेवा में अपना योगदान दे, इसका भविष्य सुगम बने। तो दोस्तों उम्मीद है आप ज़रूर मदद करेंगे और हम एक जो बच्चा है उसकी जान ज़रूर बचाएंगे। आपसे बस यही उम्मीद है, कृपया मदद ज़रूर करें। जय भारत, जय उत्तराखंड।